अलोел है अर गल्लोफिके मारी सस्कूल नियोपूलें स्वागा नियुगा है क और शली को पुछ क्लास जिलें स्वाइबर सब्सक्राइब करें, इस की स्वाइब के पड़ाइं है जी टॠीनियूरीं हैं प्राइमरी लो लेर्णिंग और सेकंडरी लो लर्निंग आज हम क्लास में डिस्कर्स करेंगे सेकंड लर्निंग तेयोरी यह काफी important है perspective of important for super teachers for old teaching exams यह सब important हैं तो इनको अच्छे से करेंगे और अगर आपको मेरी वीडियो पसंदारी हो तो like, subscribe and share करना नाम खुलेगा चलते हैं, आज का टॉपिक है हमारा Classical Conditioning Theory Classical Conditioning Theory पढ़ने से पहले हम बात करते हैं Behaviorism की, Behaviorism क्या होता है Behavior को आप control कर सकते हो और modify कर सकते हो यहनि की change कर सकते हो, किसी के भी behavior में आप modification कर सकते हो, और वो किस base पे होता है Antecedent और consequence of behavior के base पे होता है अब आप पूछोगे Antecedent क्या होता है, तो Antecedent एक ऐसा event है जो होता है behavior से पहले, कोई behavior बनने से पहले और जो affect करता है होने वाले behavior को ठीक है, तो behaviorism की जब भी बाते आती है तो हमारे पास four person होता है, जो काफी important नाम है जिनको अच्छा खासा जाना जाता है behaviorism के लिए एक इवान पावलव सबसे पहले है इवान पावलव जो है, उन्होंने classical conditioning theory दी है behaviorism से ही related है वो थोरी B.A.F. Skinner है, जिन्होंने operant conditioning theory दी है वो भी behaviorism से ही connected है इसी तरीके से Albert Bandura और J.B. Watson यानि कि John B. Watson ने भी behaviorism से ही connected classical conditioning theory दी है तो जब भी classical conditioning theory की बात होगी तो दो person आएंगे एक J.B. Watson एक even problem तो आज हम जो काम करेंगे, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे इन दोनों के person के बारे में इन्होंने क्या experiment किया क्या result आएं, क्यों experiment किया, यह सब आज हम क्लास में हम discuss करेंगे आगे हम देखते है एक picture इस picture में एक person है, जिसके right and left hand दोनों हातों में कुछ ना कुछ है एक में bell है, एक में food है डोग का food है, basically वो और जो डोग है, उसके मुँ से saliva निकल रही है अब वो saliva bell के sound से निकल रही है अब question यही है कि जब भी हम खाना देखते हैं, खाने के बारे में सोचते हैं तो हमारी मुँ से saliva निकलती है या कई-कई बार ऐसा होता है कि हमा जैसे हम आख के पास जाते हैं, तो हमारा हाथ पहले ही पीछे हो जाता है तो अचानक से, suddenly तो वो unconditioned जो चीजे होती है और conditioning के साथ होती है तो उनमें जो difference है वो आज हम पढ़ेंगे यानि कि basically हम conditioning की theory पढ़ेंगे जिसको हम classical conditioning theory भी कहते हैं तो इवान पैवलव जैसे कि उनने बताया इन्होंने एक बात पोली थी कि कभी भी facts के और ये इसका सबसे बड़ा example में आपको दे सकते हैं उस quote का जैसे कि आजकर के लोग viral videos को जादा viral videos को जादा promote करते हैं viral videos को सच मान लेते हैं वो इसलिए होता है क्योंकि वो चानना ही नहीं चाते कि इस viral video का सच गया है कहां से इसका origin हुआ है क्या इसकी mystery है वो सिर्फ एक उसके mayor recorder बन जाते हैं जैसे कि इवान पैवलव ने कहा था next time इवान पैवलव का जनम कब हुआ है देख लेता है 21 September 1849 कुन का जनम हुआ था और उनकी मृत्यों हुई थी 27 February 1936 को इवान पैवलव एक Russian physiologist थे वो psychologist नहीं थे वो एक physiologist थे उनका जो experiment था वो इसी बेस पे हुआ था कि इवान पैवलव ने यही सोचा था कि वो dog का digestive system देखेंगी क्योंकि वो physiologist थे लेकिन कहीं ना कहीं वो automatically psychologist बन गए on the basis of उनके experiment पे तो देख लेते हैं उन्होंने classical conditioning theory को बनाया प्रोपाउंट किया पाउंडर है वो classical conditioning theory के और उनका जो experiment है वो dog पे है अब हम देख लेते हैं classical conditioning होती गया है यह एक type की learning ही है जिसके अंदर एक neutral stimulus लाया जाता है ताकि एक response आए किसके बाद उसको pair करने के बाद natural stimulus के साथ उसको pair करके फिर ऐसा response लेकर आया जाता है तो यहाँ पे conditioning बनाई जाती है between the natural stimulus and neutral stimulus neutral stimulus को आप artificial stimulus भी बोलते हो जिससे naturally कोई response नहीं आता है लेकिन जब उसकी conditioning करती जाती है unconditioned response stimulus के साथ तब उसका response आने लगता है जैसे अब हम discuss कर लेते हैं क्या है neutral stimulus और क्या है unconditioned stimulus जैसे कि मैंने बताया neutral stimulus को हम artificial stimulus भी बोलते हैं यह stimulus naturally कोई भी response नहीं लेकर आता है unconditioned stimulus वो stimulus होता है जो naturally ही एक response लेकर आ जाए next हम बात करते हैं experiment की क्या experiment था Ivan Pavlov का Ivan Pavlov ने कहीं ना कहीं conditioned reflex का concept बना दिया था और उन्हें एक hungry drug को train किया था कि वो जैसे ही sound वजे बजर वजे उसको क्या करना है उसकी saliva निकलने लगेगी यह कहीं ना कहीं जो previously किस चीज से associated हो रही थी cytophore से पहले क्या हो रहा था वो खाने को देखता था तो उसकी saliva आने लगती थी और उसकी एक conditioning बनाई गई बैल के साथ और अब उसकी saliva जो है एंडमोस की saliva आने लगी वो बैल के sound से ही आने लग गई यही था उनका पूरी के पूरी experiment इस experiment में चार conditioning थी पहली conditioning में दो चीज़े दिखाई गई थी पहला unconditioned stimulus जिसमें एक unconditioned response आ रहा था saliva निकल रही थी dog की मुझे दूचा neutral stimulus कोई भी saliva नहीं आ रहा था कोई भी conditioned response नहीं आ रहा था no conditioned response इसलिए neutral stimulus पे उसने कोई response नहीं दिया वही unconditioned response पे उसने unconditioned response दे दिया तो दोनों ही condition में response तो unconditioned मतलब कोई भी conditioned response तो नहीं आ रहे थे जब conditioning बना दी गई bell और food के बीच में तो उसका saliva आने लगा लेकिन unconditioned response के साथ वहीं उस condition के बाद जब conditioning बन चुकी है तो conditioned stimulus के साथ भी उसका condition response आने लगा इसको हम components देख लेते हैं classical conditioning फिर हमें अच्छे से समझना जाएगा unconditioned stimulus एक ऐसा stimulus जो naturally response आने लगे अचानक से एक ऐसे stimulus के साथ तो वह तो natural stimulus है unconditioned stimulus भी है उसको बोल सकते हैं next है unconditioned response एक ऐसा unlearned response जो naturally हो in response to the unconditioned stimulus unconditioned stimulus के साथ unlearned response आना यानि कि naturally आना वो हमारा unconditioned response है next हमारा unconditioned stimulus CS एक previously neutrally neutral stimulus को हम जब pair कर सकते हैं या कर देते हैं unconditioned stimulus के साथ तो फिर conditioned stimulus आता है यहींग हमारा प्लस बना unconditioned stimulus का प्लस neutral stimulus का next है हमारा conditioned response तो condition response तो basically conditioned stimulus से जो response आई वो conditioned response है इसको हम एक equation से देख सकते हैं जैसे कि पहले मैंने UCS को join किया किसके साथ? neutral stimulus के साथ फिर उससे हमारा क्या निकला है? conditioned stimulus conditioned stimulus से हमारा conditioned response आ रहा है ठीक है? next हम देख सकते हैं picture given है हमें जिसमें एक dog है और bell के sound से उसका saliva आ रहा है अब यहाँ पर principle है classical conditioning के क्या होते है principles of classical conditioning कि जब भी classical conditioning होगी in conditions में ही होगी classical conditioning को होने के लिए यह चीज़े जरूरी है अब अच्छे से देख लेते हैं क्या है principle of classical conditioning और क्या कहते हैं यह principle तो सबसे पहला है acquisition acquisition classical conditioning या फिर stage of initial stage of learning होती है जब एक response पहली बार establish होता है किसी stimulus के साथ तो वो हमारे acquisition में आ जाता है जैसे कि हम learning और acquisition में फर्क होता है जब naturally हम कोई चीज करते हैं तो acquisition में आता है जैसे कि बच्चे हैं वो अपने environment से acquisition ही होता है उनको जो मातर भाजा होती है हमारी mother language होती है वो acquisition में ही आती है rather than learning उसको हम सीखते नहीं है next है हम बात कर लेते हैं अपनी extinction के बारे में क्या होती है extinction extinction तब होती है जब condition response घटने लगता है condition response घटने लगता है condition response का बारा था हमारा जब condition condition stimulus present किया जा रहा था तो जब वो घटने लगे classical conditioning में क्या होता है condition response condition stimulus ज़्यादा टाइम तक unconditioned stimulus के साथ pair नहीं हो सकता आप pair कर रहे हो एक particular time पे जाके भी अगर हम इस theory को पढ़े तो bell का जो sound है वो dog की saliva को रोगतेगा एक point पे जाके कोई हम fix नहीं कर सकते इस चीज को next है हमारा spontaneous recovery कभी कभी क्या होता है जब हम कोई learn response जैसे कि मैंने response सीख लिया condition response सीख लिया कि इस stimulus पे मुझे ये response करना है तो वो suddenly क्या होने लगता है remerge होने लगता है जैसे कि extinction का period चल रहा है अब मुझे क्या हो रहा है तो उस period में ही मेरी recovery होनी चालो हो जाती है spontaneous recovery उसको बोलते है जब आपके condition response का जो reappearance होता है वो खतम होने लगता है और आपके जो response है वो उस period से दीरे दीरे कम होते चले जाते हैं यानि कि पहले आपने conditioning बनाई फिर उसी conditioning का धीरे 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 खतम होना भी चलो हो जाता है next हम बात कर लेते हैं जैसे कि spontaneous recovery का में एक example बता देती हूँ आपने एक dog को train तो कर दिया कि वो जैसे ही sound वज़ेगा bell का वो क्या करने लगेगा saliva उसके मुह से निकलने लगेगी आप उसको रोक you stop reinforcing the behavior आपने कहा किया उसके behavior को stop करने के कोसिस करें जहां वो खाने के बारे में सोच के और खाने को देखकर saliva निकाल रहा था या निकल रही तो उसके मुह से अब क्या हो रहा है अब आपने उसको कहीं न कहीं उसके बीच में conditioning बांदी है कि वो bell के sound से saliva उसके मुह से निकलेगा और वो निकल भी रही है लेकिन एक period पे जाके क्या होता है जहां पे condition stimulus present नहीं होगा तो वो क्या करेगा you suddenly ring the bell and the animal is spontaneously recovery the previous learned response तो उसको क्या होगा previously learned response को वो भूल जाएगा after this period during the condition stimulus present नहीं है but you suddenly ring the bell आपने condition stimulus represent किया था जैसे कि आपने क्या बना था आपने bell और food को साथ में combine कर दिया वो conditioned stimulus हो गया था अब आपने condition stimulus हटा दिया है तो वो spontaneous recovery है अब वो क्या कर रहा है अब वो सिर्फ bell के sound से भी response दे रहा है तो conditioned stimulus तो नहीं रहा न तो उसने क्या किया अब वो learned जो उसने previously learned response सीखे थे वो उनको नहीं समझ पा रहा है next is stimulus generalization क्या होता है stimulus generalization एक tendency होती है जहां पर conditioned stimulus को evoke किया जाता है similar responses के साथ जो response पहले किस के साथ बनाए गए थे conditioning के साथ बनाए थे conditioned किये गए थे इसको भी आब example से सबसकते हो जैसे की एक डोग है उसको conditioned कर दिया गया है कि वो sound bell के sound पे saliva मतलब उसके मूँ से saliva निकलेगी bell के sound पे अब animal क्या करता है वो क्या करता है same response देता है that is similar to the condition stimulus है ना अब होता किया stimulus generalization में पहले क्या हो रहा था bell बज़री थी sound आ रहा था उसके मुझे सलावा निकल रहा था कई बार क्या होता है कि वो किसी भी kind का sound सुनता है बाहर से train जा रही है उसका sound सुर रहा है तो उसके मुझे सलावा निकल रहा है क्योंकि उस particular time तो उसने क्या कर लिया था generalization किया था कि जब भी कोई sound आएगा जब भी मुझे खाना रिप्रेजेंट होगा अब वो bell को भी देख रहा था लेकिन कहिना कि उसके दिमाग में जो conditioning बन रही थी वो sound के साथ बन रही थी ठीक है next हम बात करें दें discrimination की discrimination ability होती है होनी चाहिए वो जब conditioned stumulus और धूसरे stumulus के साथ होती है जैसे मैंने stumulus generalization समझ लिया था कि generalize कर रहा था कोई stumulus के बीच में तो यहां discrimination करना भी जरूरी है classical conditioning तभी हो पाती है conditioning आप तभी बना पाते हो जब आप discrimination जानते हो जैसे कि bell बजरी थी खाना represent हो रहा था तो यह तो conditioned stumulus था आपने खाना हटा लिया conditioned stumulus हट गया लेकिन वहां पे फिर भी previous learned response उसको आ रखा था कि bell बज़े की तो मेरा खाना आ जाएगा यह उसके दिमाग में थी अब stumulus generalization में यही था कि दो kind of sound हो सकते हैं sound तो किसी भी type क्या हो सकते है bell का sound होने पर तो उसको saliva आ रहा था लेकिन discrimination ही नहीं करेगा अगर उसको यही नहीं पता होगा कि bell का sound पे ही उसको खाना मिल रहा था यह किसी भी kind के sound पे उसको खाना मिल रहा था तो यह conditioning भी बहुत जरूरी है क्योंकि sound तो उसको किसी भी तरीके से आ सकता है तो यह principle है classical conditioning के जो होने चाहिए अब हम next picture में जैसे कि देख सकता है classical conditioning को ही represent किया गया है पहले में bell है जहांपे dog ने कोई response दी लिया तो यहांपे bell क्या है? neutral stimulus एक artificial stimulus हम इसको बोल सकते हैं यहांपे dog ने कोई भी reaction नहीं दिया कोई response नहीं दिया लेकिन जब मैंने conditioning लगाई conditioning के टाइम पे मैंने एक artificial stimulus को और एक natural stimulus को जिसको unconditional stimulus बोलते हैं natural stimulus को combined किया तो food के मुँसे saliva आई वैसे saliva तो उसके खाने पे भी आती लेकिन वह तो natural stimulus था लेकिन conditioning बनने के बाद हो क्या रहा है अब वो bell के sound पे भी saliva उसके मुँसे निकल रहा है तो यहांपे उसने conditioning बना लिया है जैसे कि अभी इसको हम और अच्छे से समझ लेंगे दूसरी थियोरी से पहले हम अब हम पहले देख लेता है कि कोन है जैबी वोर्सन जैसे कि मैंने बता है behaviorism के बारे में जब भी हम बात करते हैं तो चाल लोगों के बारे में बात करते हैं इसी तरी किसम जैबी वोर्सन की भी बात करेंगे यह एक American psychologist थे इन्होंने ही behavior का word सबसे पहले use किया था यह Pavlov के experiment से influence हो गए थे इन्होंने सोचा कि उस चीज़ को इन्होंने अच्छे से समझना चालू कर दिया इन्होंने यह बोला था कि तीन basic emotion होते हैं किसी भी human के fear, anger and love और इन्हीं emotion से वो सीखता है कि कैसे वो process of conditioning करेगा यहन्य conditioning बनती ही emotion based है कभी भी emotions के बिना conditioning नहीं बनती तो चले अब हम बात करते हैं JP Watson एक psychologist थे behaviorism की उन्होंने बात की थी वो भी जाने जाते हैं अपने famous experiment के लिए Robert Albert का experiment अब उनका experiment देख लेते हैं क्या experiment था उनका उन्होंने experiment किया था rat पे उन्होंने किया क्या था देख सकता है उन्होंने rat को उसके सामने छोड़ दिया वो बड़ा खुष्टा ना डर आवो मतलब उसको कोई डर उससे नहीं लगा कोई rat से उसको कोई भी fear उसने शो नहीं किया यह उनका सबसे best example है फिर जो जैन भी वोट्सन जो थे वो एक ऐसा response दे रहे थे धीरे धीरे क्या करा वोट्सन लिटिल अर्बर्ट ने जब भी जो rat था वो उनके पास आता है उससे दूर जाता तो वो बहुत जोड़ जोड़ की sound करने लगे अब उसको क्या लगा sound होगा तो rat उसको जैसे rat उसके पास आएगा तो sound होगा अब उसको ड़ लगने लग गया एक तरीके का fear उसके बीच में बन गया तो neutral response क्या था जब भी rat उसके पास आ रहा था पहले तो उसने कोई भी fear शो नहीं करा था the child initially showed no fear उसको कोई fear नहीं हो रहा है पहले picture में represent हो रहा है जब वो वाइट चोएं को देख रहा है लेकिन जैसे ही presentation हुई rat की कि उसको repair कर दिया गया scary scary sound के साथ तो child नहीं क्या क्या शुरो ना सुरू कर दिया और धीरे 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 अब जब rat present होता था जैसी sound create होता था rat present होता था rat present होता sound होता तो यहाँ पर भी same क्या है conditioning बना दी गई है एक unconditioned stimulus के बीच में neutral stimulus के बीच में तो उस conditioning के बनने के बाद अब किसी भी तरीके का white चीज देखता या white pair वाली चीज़े देखता तो उसको डर लगने लगता क्यों उसने उसको conditioning में अपने डाल ले जैसे मैं इसको पिक्चर से show कर देती हूँ पहले मैं आपको बता दूँ कि unconditioned stimulus क्या था loud noise ठीक है unconditioned stimulus neutral response दे रहा था वो white rat unconditioned response ने क्या दिया था fear conditioned stimulus तो यह था कि white rat plus sound दोनों को जोड लेना bell को बैल को देखने पर भी और उसको सुनने पर भी तो saliva आ रहा था हूँ मतलब डोगी के मुझह सलायव आ रहा था वो तो conditioned stimulus के बाद भी आ रहा था और unconditioned stimulus पर भी आ रहा था और end में बोल कर दिया neutral stimulus को ही उसने conditioned stimulus मानना चुरू कर दिया या फिर ऐसे stimulus मानना चुरू कर दिया खेल रहा है रैट के साथ, बल्कि इंजोई भी कर रहा है, रैट को पैट कर रहा है, उसके उपर हाथ फेर रहा है, खुश है, कोई डर नहीं लग रहा है उसको, अब वो अलबर्ट लेकिन डर गया, लाउड नोइजस से, क्रियेट कर दी गई, अब कंडिशनिंग लगा दी ग वोर्षय ने क्या करना सुरू कर दिया, जोर-जोर की आवाजे करनी सुरू कर दी, इससे अलबर्ट को डर लगने लग लग जया, अब इससे इस स्केरिंग वन कमिंग क्लोस तो सिचेशन रिपेटर, अब देख कभी-कभी क्या होता है, कि जैसे ही वो उसके पास जाता, वकिन एक एसा environment बना दिया गया, उसको sound create कर दे गया, कि उसको से डरने लगा, डर लगने लगा, और साइकोलोजिस ने loud noises बना बनाकर hammer के साथ, metal pipe के साथ, उसके conditioning बना दी इस चीज के साथ, कि जब भी वो white वाली चीजों के पास, फर वाली चीजों के पास जाता है, तो ऐस साउंड क्लियर ना किया जाए क्योंकि उसकी कंडिशनिंग बन चुकी है अब वो कंडिशन्ड हो चुका है रिलाइस कर चुका है कि रैट जो है वो लाउड नोइजिस से रिलेटेड है चैनल के उमर में हम देखे तो अलबर्ट जो वच्चा था मर गया था अगर वो शायद अगर वो जीता तो उसकी कंडिशनिंग जो उसने बना ली थी वो खतम हो जाती और वो रैंडमली कभी कभी डरता था कंडिशनिंग तो बन चुकी थी अब वो किसी भी वाइट फर वाली वाइट रैड है नूचल इस्ट्यूमलस है यह जो इस्त्यूमलस है प्रेजन्ट किया है यह यह आर्टिफिशल इस्ट्यूमलस है कोई डर नहीं है जो हैमारा अलबर्ट खुश है अब इस तिल बार एको हैम्र के साथ हिट हिट कर किया गया तो यह क्या हो रहे है reflexus की जा रही है यह अन कंडिशन चीनल अच्छुबलास है थो 사ंट क्रिएट किया रहा है deed ऑचानक से अगर हम बात करें अब हूं अब्र बना यहन当 झाल रहा है तो natural reflexes से बच्चे को डालने लगा यानी unconditioned response आने लगा फिर जब conditioning लगाई गई तो neutral stimulus को हमने unconditioned stimulus के साथ जोड दिया और एक unconditioned response ही आया बच्चा डर रहा है बीबी लेकिन जब conditioning बना दी गई है तो उसको चूहां दिखाने पर किसी भी तरह की white चीज़ दिखाने पर वो रोने रखता है sound से डरता उसको कहीं ना कहीं natural stimulus sound ही था लेकिन जब हमने उसको neutral stimulus के साथ प्रिजेंट किया conditioning बनाई तो वो उस conditioning के बाद तो चाहिए आप उसके सामने से conditioned stimulus हटा भी दो तो वो उस neutral stimulus से भी डरने लगता है क्योंकि वो conditioning बना चुका है between the unconditioned stimulus और conditioned stimulus conditioned stimulus और natural stimulus के बाद बीच में उसने conditioning बना लिया है next time देख लेते है exercise अब आप अपनी आखे बंद किजेगा और सोचे अपने फेवरेट फूड के बारे में आपके कुछ भी जो भी आपको पसंद है आप उसके बारे में सोच सकते हैं सोचे कि वो आपके सामने रखाया तो क्या हुआ जैसे कि यह पिज़ा मैंने आपके सामने दिखाया इस पिज़ा को देख के आपको क्या हो रहा है आपके मुझे सलाइबा आ रही है तो इसका मतलब यह है कि आप conditioned हो आपको इवन पैबलब बोला था अलवर्ट बंडूरा बोला था और एक हमारे और रहे जिसको हम जेवी बोटसन बोलते हैं वो थे तो जेवी बोटसन ने कहीं न कहीं classical conditioning theory को ही expand किया था या classical conditioning theory में जेवी बोटसन और हमारे इवन पाबलव दोनों थे अब हम बात कर रहे हैं skinner की operant conditioning theory की classical conditioning theory की opposite है operant conditioning theory वहाँ पे आप एक conditioning बना रहे थे between the stimulus and response तो होता तो वहाँ पर भी हर theory की learning theory की तरह जैसे trial and error theory थी stimulus response theory थी एक connection बनता था between the stimulus and response आपको stimulus present किया जाता था था कि आप easily response दे पाए और आपको जो भी आपका objective है वह अचीव हो जाए लेकिन operant conditioning theory में अब तक की जितनी भी theory अगर हमने पड़ी है तो उसमें यही देखा है कि आपको कुछ stimulus provide किया जा रहा है so that आपको वह मिल जाए automatically आपको response करे आप लेकिन operant conditioning theory में ऐसा नहीं है यहाँ पर आप पहले response करोगे फिर आपको stimulus represent होगा उसके बाद आपकी conditioning होगा या conditioning होने के बाद आपका objective अचीव होगा इसलिए इसको operant conditioning theory पो लगा है क्योंकि इस पूरी skinner की जो theory है operant conditioning theory इसमें जो experiment है वो चूहें पे है रैट पे इसलिए जो उपर picture है वो उनके experiment से ही ली गई है इसमें हम देख सकते हैं चूहा है जो एक box में बंद है उस box में उसको shock भी मिलता है generator लगा हुआ है तो basically एक electrical greed है, food का cup है, dispenser की tube है, pellet dispenser है और एक speaker भी है, signal की lights है and level है ठीक है अब जाय सी बात हैं हम यह समझ सकते हैं कि कहीं न कहीं उसको shock भी मिलेगा और कहीं न कहीं उसको खाना भी मिलेगा और lever पे pair पढ़ने पर ही जैसे की trial and error theory में था और dog वाले में conditioning बनाई गई थी बट वहाँ पे कोई operation नहीं था बस यह था कि जब भी dog कैसे reactions देगा, मतलब bell की voice सुनकर या अपने stimulus को देखकर कैसे activities करा था, वो देखा जा रहा था यहाँ पे हमें picture से जितना पैता चला है, अभी तक तो यहीं पैता चला है next हम देख लेते हैं, operant conditioning theory के founder है B.F. Skinner B.F. Skinner बहुत important है क्योंकि कई questions में आ जाता है की Skinner कौन थे B.F. Skinner behaviorism से related थे, पूछा जा सकता है और B.F. Skinner behaviorism के साथ साथ अगर हम देखे तो operant conditioning theory उन्होंने ही दी है उनकी theory के एक नहीं कई नाम थे, जैसे के operant conditioning theory नाम तो इसका एक है दूसरा नाम इसका stimulus response theory नहीं, response stimulus theory stimulus response theory trial and error theory में थी और बात कर ले तो classical conditioning theory में भी अगर हम देखे तो stimulus से ही response आ रहे थे जाए फिर वो condition stimulus हो, unconditioned stimulus हो, neutral stimulus हो या किसी भी type का stimulus प्रवाइट किया जाए response stimulus में पहले response किया जाएगा, फिर आपको stimulus दिया जाएगा, ये response stimulus theory है operant conditioning theory and instrumental theory, इसको instrumental theory भी बोला जाता है next अगर हम देखे, तो operant conditioning theory, it is a method of learning ये एक ऐसा learning का method है, जिसमें learning होती है rewards and punishment के लिए for behavior, जैसा भी आप behave करोगे, उसके basis पे आपको reward and punishment दिया जाएगा, उससे आपकी learning होगी, method of learning है ये अगर हम बात करें बाकी की, इसके बारे में, जैसे की, जो है हमारा ये theory है, इसमें आगे हम देखते हैं, अपना experiment, कि क्या experiment किया है B.F. Skinner ने अपनी theories में, तो जैसे कि हम देख सकते हैं, इसमें सबसे पहले हमें एक picture दी गई है, इसमें इसको हम Skinner Box बोलते हैं, Skinner Box बनाया था, Skinner ने, जिसमें उन्होंने अपना experiment करा था, उस experiment में चुहे पर उन्होंने experiment किया था, और उसमें कोई stimulus पहले नहीं दिया गया था, बाद में उसकोई stimulus आएगा, जब वो response कर देगा, अब जैसे कि इसमें पढ़ सकते हैं, रेट को रखा गया metal cage में, metal की ये बनी हुई cage थी, जिसमें number of levers पड़े हो थे, पहले तो रेट ने अपनी नाख को सब जंगे सब जंगे, घुमाया घुमाया, ऐसे ही वो गूमता रहा, accidentally क्या हुआ, वो जे lever था, वो pressure हो गया, और एक action हो गया, उसके सामने खाना और पानी आ गया, मतलब drop हो गया, गिर गया, इस palette में से जाके dispenser tube में से उसके पास खाना आ जाएगा, तो जैसे ही अब रेट को क्या होगा, वो repeat करता रहेगा, action कर उसको पता चल जाएगा, जैसे उसको खाना और पानी मिलता है, जब भी वो lever को space करता है, तो बस ये उसके behavior में आ गया, अब वो ये चीज़ सीख चुका है, उसकी behaviors में मतलब कह सकते हैं, वो learning उसकी हो चुकी है, उसने conditioning सीख लिये कि कैसे उसको खाना और पानी मिलेगा, अब जब भी rat को rewarded किया जाएगा, condition to repeat positive action to continue being rewarded, जब भी वो उस action को करेगा, positive action करेगा, तो उसको reward मिलेगा, negative action करेगा, तो उसको punishment मिलेगी, consequences के निकले एक होता है reinforcement, reinforcement एक process होती है, जिसके थूँ आप behavior को strengthen, मतलब behavior आपका अच्छा किया जाता है, और आपको कुछ ना कुछ अच्छा दिया जाता है, मतलब जो भी आपको चाहिए होता है, अगर इसे दुबारा करोगे, तो आपको कुछ अच्छा ही मिलेगा, तो इसे जैसे चीज मिलेगा उसको, वही punishment होती है, punishment वो process है, जिससे आपका behavior weak हो जाता है, मतलब आपकी जो काम होता है, वो गलत हो गया, आपको कुछ punishment दी गई, तो आपकी जो learning थी, वो थोड़ी सी खराब हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, पहले जैसी learning की effectiveness आप में नहीं रहेगी, इसलिए इसको कम करा जाता है, कि punishment आपको कम मिले, और उसको जादा किया जाता है, reinforcement आपको जादा मिले, और punishment आपको कम मिले, reinforcement कहीं टाइप के होता है, एक होता है positive reinforcement, एक होता है negative reinforcement, यानि two types of reinforcement होते हैं, अगर हम बात करें, positive reinforcement की, तो एक ऐसा behavior, जब आपके behavior को अच्छा करने के लिए, strong बनाने के लिए आपको positive stimulus प्रोवाइड किया जाता है, तो वो positive reinforcement है, वहीं अगर आपके behavior को, अगर आपके behavior को क्या कह सकते हैं हम, मैं बताती हूँ भी, अगर आपके behavior को stronger बनाया जा रहा है, किसी negative stimulus को दूर ले जाकर, तो भी हम कह सकते हैं, अगर हम बात करें, तो इस operand conditioning में, यह एक ऐसी learning भी है, जिसमें behaviors ही change किये जा रहे हैं, learning भी change हो रही है, behavior से ही learning change होती है, किस के थूर, rewards किस थूर, और punishment के थूर, मतलब reward आपको earn करना है, punishment आपको नहीं पानी है, punishment को आपको avoid करना है, इसी के थी तरीके से आप सीख सकते हैं, example देख सकती हूँ, मैं आपको upfront conditioning theory का, जैसे कि आप अपने एक बच्चा है, आप उसको एक reinforcement कर रहे हैं, जैसे आप उसको treat दोगे, कब दोगे treat, जब वो अच्छे से एक table पर बैठ जाएगी, और जिस तरीके से आप उसको चाहते हो, यानि कि आप जो behavior उसमें change, जो change behavior उसमें करना चाहते हो, जो behavior आपको पसंद है उसके अंदर, वो करवाने के लिए आप एक उसको reinforcer provide कर रहे हो, treat, जब भी वो अच्छे से बैठेगी, तभी आप उसको reinforce करोगे, तो अच्छा ऐसी बात है कि उसको वो चीज़ चाहिए, तो वो अच्छे से ही बैठेगी, यानि कि reinforcer अच्छे से काम करेगा, next आ जाता है हमारा, कि अगर हम बात करें positive reinforcement की, तो reinforcement में भी positive की भी types होते हैं, जैसे एक होता है natural reinforcer, अब reinforcer की बात हो रही है, natural reinforcers, वो enforcers होते हैं, जो directly as a result of behavior होता है, आपने कुछ की और आपको result मिलिया, जैसे कि आप paper में अच्छे से पढ़ रहे हो, study hard कर रहे हो, मतलब हर class में भी पूरी attention pay कर रहे हो, अपना काम अच्छे से करते हो, तो आप क्या होगे, आपको तब कुछ दिया जा रहा है, तो यह token reinforcers होते हैं, यह tokens आप से exchanged भी किये जा सकते हैं, something pop the values, आप जैसे जैसे activities बढ़ाओगे, जैसे जैसे reduce करोगे, उस basis पे आपको reinforcer मिलेगा, मतलब आपको कुछ अच्छा दिया जाएगा, एक होता है social reinforcer, जब होता है, जब आपके behavior के लिए आपको approval मिले, आपको दूसरों के द्वारा, मतलब appraise किया जाए, आपको बोला जाए, लिखा जाए, कि आपने अच्छा काम क्या, आपका बहुत यच्छा काम है, तो यह सब आपके social reinforcer होते हैं, positive reinforcer के type कर रहे हैं, tangible reinforcer भी होते हैं, जिसमें आप presentation देते हो, physical reward भी आपको दिया जाता है, जैसे कि मैं जटोई दे दे गए, किसी को gift provide के हैं, money दे गए, कुछ भी दे दो आपको, तो यह हमारे tangible reinforcers होते हैं, जब आपको physically कोई चीज प्रोवाइब की जाती है, object दे जाते हैं, as a reinforcer, reinforcement, अब हम बात कर लेते हैं, negative reinforcement की, negative reinforcement तब होता है, जब आपकी behavior को strong किया जाता है, आपसे कोई negative stimulus दूर ले जाके, उसका भी मैं example आपको दे देती हूँ, जैसे कि, आप अपने घर को छोड़ रहे हो, क्यों, सुबह सुबह आप उठ जाते हो, आपकी school का timing आट बज़े, तो आप क्या कर रहे हो, छे बज़े ही वहाँ से जा रहे हैं, ताकि क्यों, ताकि आप जल्दी फोचो, तो कहीं न कहीं, आपको थोड़ा सा, अपनी महनत थोड़ा सा, आपको कस्ट्स हैना पड़ा है, फिर थोड़ी से आपको महनत जादा करनी पड़ी, किसलिए, लेट ना हो जाए अप इसलिए, तो निगेटिव रिइनफोर्समेंट यही होता है, जब आप कुछ करते हो, या आप अपने एक निगेटिव स्ट्यूमलस को दूर हटा देते हो, किसी चीज़ को करने, अब जैसे कि आप अपने कीचन को साफ करते हो, क्यों, ताकि आपको, मतलब आप, यू क्लिन अप यूर मैस इन दा कीचन, तो अब आपका रूमेट है, या उससे आपकी लड़ाई ना हो जाए, इसलिए आप रूम साफ कर देते हो, या आप घर में भी देख सकते हो, बहन भाई होते हैं, लड़ते हैं, तो यह होता है कि अगर कोई चीज ऐसी है, जिसकी वज़े से दूसरे को गुसा है, पहले उसको ठीक कर लो, तो वहाँ पर गी हो सकता है, कि आप नेचुरल निगेटिव रिइनफोर्समेंट कर रहे हो, क्योंकि आप एक निगेटिव स्टूमलस को उस टाइम पर दूर ले जा रहे हो, निगेटिव रिइनफोर्समेंट ताफी, एफेक्टिव होता है जब आप उसको एकड़म से, जैसे बिहेवियर हुआ है, उसी टाइम पर उसको प्रिजेंट कर दो, नेच्स्ट हमारा आता है टाईप ओफ रिइन्फोर्समेंट, type of reinforcement में हम जाना तक जानते हैं four types of reinforcement होते हैं जैसे reinforcement को दो type पे बाढ़ सकते हो एक आप ratio की type पे बाढ़ सकते हो एक time interval की time पे base पे बाढ़ सकते हो अगर आप fixed देख रहे हो तो ratio time दोनों में देखोगे अगर आप variable में देख रहे हो तो आप ratio time दोनों में देखोगे इसका example यह कह सकते हैं हम जैसे कि fixed वाला देख लेता है हम reinforcement fixed में होता है reinforcement आपको provide किया जाएगा after specific number of responses जैसे कि मैं कह सकती हूँ अगर मैं इसी में ही देख लूँ अगर मैं चलो classical conditioning वाले में देख सकते हैं हम classical conditioning में यह था कि वो जो dog था उसको food के साथ bell का sound वज़रा तो उसको food प्रोएट कि अब जैसे कि हम यह कहते कि आप हमें चार आप इस काम को चार बार करो पांच वी बार जब आप इसी काम को करोगे तो आपको कोई अच्छा सा gift प्रोएट किया जाएगा तो वो क्या होगा जब भी आप चार बार काम करोगे आपको पांच वी बार gift दिया जाएगा तो यह fixed हो गया कि आपको चार बार करने के बाद पांच वी बार reinforcement मिलेगा ही मिलेगा आपको कोई gift मिलेगा ही मिलेगा लेकिन अगर ऐसा कर दिया जाए वही time travel यह तो एक रेशो में था कि इस रेशो में आपको मिलेगा इसका example भी नीचे given है जैसे गी when the toddler turns the page in a book every time और every third time जब भी कोई toddler turns the page in a book every time और every third time तब उसको reinforcement दी जाएगी वही हम अगर बात करे reinforcement time travel में तो यहाँ पे एक specific length of time पे आपको reinforcement दिया जाता है कि हर 5 मिनट बाद आपको reinforcement दिया जाएगा हर 2 मिनट के बाद toddler को quietly car seat पे बैठना होगा यह चीज आपकी time travel के interval के हिसाब से हो जाएगी वही variable के basis पे देखे तो एक हमारा ratio के है और एक हमारा time travel में है अगर हम ratio में देखे तो reinforcement provide किया जाएगा after average number of responses जैसे कि toddler है अब एक बार variables में हम यह वाला example भी रख सकता है कि देखो continuous हो गया, fixed हो गया continuous variable में चला जाएगा fixed में fixed वाले जाएगे continuous में अगर variable वाला चल रहा है तो यह कि पहली बार मैं आपको जब दे रही हूँ तो तीन चीजे आपने तीन बार काम किया मैंने fourth time आपको reinforcement दे दिया आप खुस हो गए वहीं आपने जब दूसरी बार काम किया ratio की बात हो रही है तो कितना देंगे आपको कितना reinforcement दिया जाएगा और कब दिया जाएगा यह आपको variable में नहीं पता वहीं आपको अगर variable time interval में दे दिया जाए तो फिर वाल time के basis पे वो चीज़े चलती है कि दो मिनट के बाद मैंने आपको एक reinforcement दे दिया वहीं फिर दस मिनट के बाद मैंने आपको तीन reinforcement दे दिये तो यह हमारा time interval के according है ओपरांट कंडिशनी में बेसिकली reinforcement और punishment का ही concept चलता है reinforcement में यह matter करेगा कि आप इस tumult को present करके रखोगे या removed कर दोगे क्योंकि present करके रखोगे तो behavior अच्छा ही बनेगा दोनों ही conditions में अगर आप reinforcement की बात करते हो तो behavior को अच्छा ही बनाया जाता है क्योंकि कहीं बार negative stimulus को हटाया जाता है और कहीं बार positive stimulus को डाला जाता है वहीं अगर punishment की बात की जाए तो वहाँ पर response होते है पनिस्मेंट तभी होगी जब आप अच्छा response करोगे तो आपको अच्छा मिलेगा मतलब behavior जो होगा आपका decrease होगा लेकिन punishment मिलने पर कहीं न कहीं आपका decrease ही होता है sometimes आपको कुछ अच्छी चीज़ों के लिए भी punishment दी जाते हो तो वहाँ आप में सायद good changes हो जाए एक बन मैं आपको reinforcement के types के बारे मैं अच्छे से explain कर देती हूँ continuous reinforcement जब कोई एक चीज़ पढ़ाते है जब भी हम कोई एक चीज़ पढ़ाते हो continuous reinforcement में होती है ओपनांट conditioning में जैसे desired behavior हो जाए अगर हम कह सकते हैं तो तो fixed ratio है अगर जैसे आप fixed ratio में आप यह कह सकते हो कि आप चूहे को खाना दोगी जब वो बार को मतलब जो level था उसको 5 बार दबाएगा 5 बार फिर प्रेस करा तो उसको food मिल गा हर 5 बार करने के बाद उसको level को प्रेस करने के बाद उसको food मिल रहा है जैसे चार बार कर लिया आपने इस काम को फिर पांच बार आपको reinforcement मिल गया वही time के basis पे आपने पांच मिनट ये काम किया फिर आपको reinforcement मिल गया तो यह difference बहुत अच्छे से clear रखना कि यहां पर ratio और time की बाते हो रही है fixed और variable की बाते हो रही है fixed में reinforcement same रहेगा और time और ratio आपका same रहेगा मतलब ratio चल रहा है तो उसी ratio में हर बार चलेगा और time travel चल रहा है तो उसी time के बाद हर बार reinforcement बिलेगा लेकिन variable में ऐसे नहीं होता है variable में आप change कर सकते हो जब भी कोई भी response अगर आप reinforcement करे हो उसको reinforcement देनी होगी जो थी यही थी हमारी classical conditioning theory I hope guys आपको पसंद आई हो और मेरी videos को like and subscribe करना ना भूले और share भी करना ना भूले अगर आपको इसकी PDF चाहिए हो या इससे लिडिल कोई भी query हो तो आप comment section में हमें message कर ड्रॉप कर दीचेगा हम आपकी query का जरूर आंसर करें थेंक्यू